हलो गाइस मैं तारा पजापती आप सभी भावी शिक्षकों का स्वागत करते हूं मेरे यूट्यूब चैनल दमीरा एजुकेशन पर तो हमारा जो भाशा शिक्षन का टॉपिक है वो चल रहा था उसके अंदर हमारा जो next टॉपिक है वो है नाटक शिक्षन की विदि分 जिसके अंदर हम डिसकस करेंगे नाटक शिक्षन की जो विदिया है वो और जो प्रिवेस यह कोशन से वो और जो ट्रिक्स है इनको याद करने की वो भी मैं आपके साथ डिसकस करूँगी तो आप एंड तक बने रहें और अपने नोट्स भी साथ ती साथ बनाते रहें ताकि कि आपको जो रिवीजन है उसके लिए बहुत ही जादा आसानी हो जिससे कि आप जल्दी से इसे कवर कर सकें और यह अपना सेकिंड पार्ट है और इसी तरह की जो वीडियोस है वो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं प्ले लिस्ट के अंदर सारी वीडियोस जो है हिंदी के सेलेबस की वो अवेलेबल है तो आप वहां से अपना हिंदी के सेलेबस कर सकते हैं और अगर आप नए हैं हमारे चैनल पर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो चलि हम शुरू करते हैं नाटक शिक्षन की विदियों जिसके अंदर हमने यह डिसकस करना है सबसे तो उसे आप किस तरह से समझाएंगे ताकि बच्चों के अंदर एक अच्छा सा मैसिज जाए और उनने अच्छे संसकार मिले उनका जो चरित्र निर्मान हो तो इसके लिए जो है आप बहुत सारी विधियों का उप्यों कर सकते हैं जिसमें हम आगे डिसकस करने वाले हैं तो पहला जो है आपका कि नाटक शिक्षन का उद्देश्य क्या होता है तो मेन जो मोटिव है कि नाटक शिक्षन क्यों करवाया जाता है बच्चों को क्यों नाटक शिक्षन पढ़ाया जाता है तो वो है कि संसकार और चरित्र निर्मान जो है वो बच्चों का चरित्र निर्म जिसमें हितों के उभदेश दिये जाते हैं उनने मनोश्य के हैं उनको पूरा किया जाता है विखाया जाता है तो यहां चिक्षन की विधियां जिसके अंदर जो Crash X.1 क应 места सबस्रोबagles करें सबस्र्सуска जी कारण ढ़िए हैं और कौन सी ज नहीं तो तो आपको चार option में से तीन option नाटक शिक्षन के दे देंगे और एक किसी अन्य शिक्षन की विदियो का दे देंगे उसमेंसे आपको छाटना होगा कि कौन सी जो है नाटक शिक्षन की विदिया है तो इसके लिए आप trick का use कर सकते हैं पहला है आदशे प्रनाली दूसरा है अभिने प्रनाली दो परकार की ए जिसमें पहला है पर नाम को एक बोल सकते बहुत हैं जो है इस परकार है आदश ने रगमच पर व्याख्या कर कक्ष़ा में समझाया मतलब कि जो आदश व्यक्ति है या आदश नाम का कोई स्टूडेंट है वो उसने रंग मंच यानि जो स्टेज होता है उस पर व्याक्या करके कक्षा में जो है समझा रहा है इस ट्रिक से आप ये देख सकते हैं कि आदश नाट्य विदी आपको यहां से याद हो जिनसे आपका जो कॉंसेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा और आपको ये सारी विदियां जो अच्छे से समझ में आ जाएगी और आप इनके कॉशन्स जो है वो अच्छे से अटेम्ट कर सकते हैं तो पहला हम डिसकस कर लेते हैं आदश नाट्य विदी आदर से आप देख र स्मझाता है उनके जितने भी चरिद्र है वह सारे उनको बताता है बत्चं को तो जो ची팅र है वही कार्ये करता और बत्चो Запाष्ण की उज़ता सभी है समस्तनाता कग की लगुणाटि को कुक्षा में Swaym स्वयम पढ़कर सुनाता है और उसे समझाता है तो यह जो चीज हो गई वो है आधर्शनाट्य विदी इसके अंदर सिर्फ एक ऐसा नुकसान है कि बच्चे जो है उसके अंदर सक्रिय रूप से भागीदारी नहीं निबाते हैं लेकिन मनोविग्यानिक विदी यह कहती है कि जिस विदी के अंदर बच्चे सक्रिय होते हैं वही विदी सबसे जादा लाबदाइक होती है तो आधर्शनाट्य विदी का एक नेगटिव पॉइंट है कि बच्चे इसके अंदर जो है निश्क्रिय रूप से भाग लेते हैं अगला है अपना अभीने परनाली अभीने प अगेरा जो पार्ट है उसके लिए पूरा मंच सजाया जाता है और सारे कोस्ट्यूम्स भी बच्चों को उनमें पहनाई जाती है और बच्चे को एक अलग-अलग रोल दिया जाता है इसके अंदर जिसमें की बहुत जादा खर्चा लगता है आपको पता है कि यह जो अगर आपको किसी में पूछा जाए किसी कोशन के अंदर कि किस विदी के अंदर उदेशे की प्राप्ति सबसे जादा होती है नाटक शिक्षन के अंदर आपको बताना है रंग मंच विदी रंग मंच विदी के अंदर ही उदेशे प्राप्ति सबसे जादा होती क्योंकि लाइव बच्चे जो है वो उसे देखते भी हैं और खुद जो है उसके अंदर पार्टिसिपेट करते हैं जिसे कि बच्चों का जो अधिगा में वह सबसे कक्षा अभीने विदी कक्षा अभीने विदी एक बहुत ही इंपोर्टेंट विदी इसके अंदर क्या होता है बच्चों को सिफ कक्षा के अंदर ही अलग-अलग रोल दे दिये जाते हैं जैसे आप चित्र के अंदर देख रहे होंगे कि बच्चे को एक को राजा बना दिय कि किस तरह का जो है उसमें समवाद हो रहा है और सारे जो चित्रन है वो हम यहां पर दिखा सकते हैं तो यह जो विदी है वो बहुत ही अच्छी विदी है इसके अंदर अधिकम की मात्रा भी जादा होती है जिसके अंदर बच्चे आसानी से सीख जाते हैं और इसके अंदर जो बालक है वो सक्रिय होता है और इसके अंदर जो खर्चा है वो नहीं होता है और इसके अंदर सिफ ये होता है कि शिक्षकों को निर्देश देने होते हैं बालकों को कि आपको किस तरह की भूमी का निबानी है ये कोशन सबसे जादा पूछा जाता है कि किस तरह से इंपोर अधिक होती है और इसे कम खर्च में विद्दाले इस्तर पर ही संपन करवाया जा सकता है नेक्स हुआ परनाली के अंदर ये है कि आपको पूरे नाटक की व्याख्या करनी जो बालक निश्क्रे रहते हैं और जो शिक्षके वो सक्रे रहते बड़ी कक्षाओं में ही को आसानी से समझ पाते हैं इसलिए जो व्याक्या परना लिए वो नाटक शिक्षन की एक उप्यूग परना लिए बड़ी कक्षाओं के लिए और इसमें एयर उचिकर जो माहोल बन जाता है क्योंकि अगर एक शिक्षक ही बोले जा रहे हैं और बच्चे जो है उसे निश्क्र संवभाई जो परह ना लिए इसके अंदर आपको पता है आपनें पीछे वाले जो कॉणसेफ्ट बालकों के अंदर संस्कार और चरित्र निर्मान किया जाता है 15 गश्वी जन्वरी के समय और यह जो विदि है इसके अंदर सारी विधियों का आपस में सयोग होता है और सारी विधियां नाटक शिक्षन के रूप में यूज़ कर सकते हैं लेकिन जो आपको को छोड़ दिया जाए संभाय विदी को इए तो इसके अतरिक आपका अभीने विदी just के लिए सब से जाधा important in हुजाती है और इस विदी का दूसरा नाम है समाहार विदी जिस के अंदर सभी का जो है सभी का निचोड होता है और इसके अंदर सभी विद्धीयु का यूज किया जाता है तो यह जो विदिये सारी विदियों का मिश्ण clicking सबसे जदा अधिकम होने की संभावना होती है। अगर आपको ओप्षन में समभाइ विदी और कक्षा अभी ने विदी दी जाए तो आपको कख्षा अभीने विदी करनी है वहाँ पर क्योंकि जो छात्र है वो कक्षा अभीने से ही continue सीख सकते हैं क्योंकि जो समभाई विदी है वो हर समय करवाना possible नहीं होता है जो कक्षा अभीने विदी है उसे आप किसी भी वक्त करवा सकते हैं और बच्चों को अधिकम इस तर जो है वो ब परनाली है अगर आपको कक्षा अभी ने परनाली ऑप्शन में नहीं दिया जाए तो आपको वहाँ पर समभाई परनाली कर देनी है तो यह टॉपिक अपना कंप्लीट हो चुका है मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ अगली वीडियो के अंदर जब तक आप इसे याद करें औ अगर आपको समझ में नहीं आया हो तो आप फिर से इस वीडियो को शुरू से एंड तक देख सकते हैं और ऐसी ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमा साथ इसी तरह से जुड़े रहें थेंक्यू सो मच